आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक spectroscopy के बारे में जिसका नाम है rotational spectroscopy. अब इस rotational spectroscopy में हम डील करते हैं कि मॉलिक्यूल में रोटेशनल किस तरीके से जनरेट होती है, मॉलिक्यूल किस तरीके से रोटेशन जनरेट करता है। तो ये जो मॉलिक्यूल है वो एक स्पेसिफिक हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है। जब वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन उस मॉलिक्यूल पर पड़ती है तो वहां पे हम लोग इस rotational spectroscopy की चर्चा करते हैं और वो हमारा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है माइक्रोवेव, माइक्रोवेव है। ये जो माइक्रोवेव है ना, इस माइक्रोवेव का की जो लाइट है जब किसी मॉलिक्यूल पर पड़ती है, रेडिएट होती है, तो वहां पे मैटर और लाइट के बीच इंटरेक्शन होता है और मैटर और लाइट के बीच इंटरेक्शन होता है तो वो मॉलिक्यूल रोटेट करती है। जैसे ये हमारा कोई मॉलिक्यूल है, मैं यहाँ पे इमेजिन कर लिया कि ये मेरा मॉलिक्यूल है। जैसे ये आपको दिख रहा होगा एक मॉडल के तौर पे, इस मॉलिक्यूल में, इस मॉलिक्यूल में क्या होगा, ये जो माइक्रोवेव है, ये लाइट जैसे ही यहाँ पे इरेडिएट होती है, ये मॉलिक्यूल का में जो रोटेशन है, इस रोटेशन जनरेट होता है और इस रोटेशन में एक जनरेशन होती है जिसको हम बोलते हैं रेजोनेंस। तो यहाँ पे क्या होती है, मॉलिक्यूल का जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, मॉलिक्यूल का जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के साथ रेजोनेंस करता है। क्या करता है? रेजोनेंस करता है। यानी ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ, इस मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ ऐसा क्या करती है, रेजोनेंस करती है। ये दोनों आपस में रेजोनेंस हो जाती है, तो ये मॉलिक्यूल स्पेक्ट्रा देना चालू करती है। तो ये क्या करती है, मॉलिक्यूल स्पेक्ट्रा देना चालू करती है और ये स्पेक्ट्रा जनरेट होती है अलग-अलग एनर्जी लेवल में, अलग-अलग एनर्जी लेवल में। तो इसके स्टडी जो करते हैं वो कहलाती है microwave spectroscopy या rotational spectroscopy कहते हैं। माइक्रो spectroscopy इसलिए बोलते हैं कि इसको, क्योंकि इसमें माइक्रोवेव यूज होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, माइक्रोवेव यूज होता है, इसलिए इसको microwave spectroscopy कहते हैं। ठीक है, अब ये बात आती है कि इसका रेंज क्या होता है, इसकी रेंज क्या होती है, तो ये जानना जरूरी है। इसका रेंज होता है थ्री इंटू टेन की power ten to three into ten की पावर ट्वेल्व हर्ट्ज होती है। ये इस रेंज की है। माइक्रोवेव का रीजन इस रीजन पे होता है। ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग है कि इस रेंज की लाइट जब किसी मॉलिक्यूल पर पड़ती है तो वहां पे हम रोटेशनल की स्टडी कर सकते हैं। तो बेसिक सा प्रिंसिपल ये है, बेसिक सा प्रिंसिपल ये है कि हमारा जो माइक्रोवेव लाइट है वो किसी मॉलिक्यूल पर जाता है और वहां पे जाकर के वो उससे रेजोनेंस कर पाता है, उसके इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ रेजोनेंस कर पाता है। तो हम यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करते हैं, और वो फैक्ट क्या है वो उसको जान लेते हैं, जो इसका मेन, मेन प्रिंसिपल है और उसको हमको जानना जरूरी है। देखो मैं ये कहूंगा कि माइक्रोवेव दिए भाई, माइक्रोवेव दिया, मॉलिक्यूल घूमना चालू किया, तो इसका क्या रीजन है, एथेंटिक क्या है? तो आप लोगों ने एक चीज पढ़ा होगा डाइपोल। क्या पढ़ा होगा? डाइपोल। ये जो डाइपोल है वो क्या चीज है? डाइपोल जो है ना, बेसिक अंडरस्टैंडिंग आती है, हमारा कोई मॉलिक्यूल है जो कि कोवालेंट बॉन्ड बनाया है, जो कि क्या बनाया है, कोवालेंट बॉन्ड बनाया है। हम इमेजिन कर लेते हैं कि यहाँ पे जो मॉलिक्यूल है वो ए बी है, यहाँ पे ये मॉलिक्यूल है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है। क्या है? लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, और ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। क्या है ये? मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। जब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव और लेस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बीच हम बात करते हैं कोवालेंट की, तो यहाँ पे क्या करता है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एटम इलेक्ट्रॉन को खींच लेता है और खींचता है तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज जनरेट हो जाती है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाती है। तो नेगेटिव पोल और पॉजिटिव पोल जनरेट होती है, तो इस मॉलिक्यूल में एक तरह से पोलर नेचर आ जाता है। क्या नेचर आ जाता है? पोलर नेचर आ जाता है। यहाँ पे स्लाइटली हम बोल देते हैं नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे जो बोल देते हैं स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ पे एक, एक तरह से यहाँ पे इसके इलेक्ट्रॉन के डिस्ट्रीब्यूशन का जो, अ, डिफरेंस है वो अलग-अलग हो जाता है, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक फील्ड क्रिएट हो जाता है, इलेक्ट्रॉनिक, अ, डाइपोल जनरेट हो जाती है। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक जो डाइपोल है, अब ये मॉलिक्यूल क्या करता है, जब घूमता है, जब ये घूमता है तो घूमने के कारण क्या होती है, यहाँ पे अलग-अलग, अलग-अलग डायरेक्शन में, अलग-अलग डायरेक्शन में ये इस तरीके से ये क्या करती है, अपना ओरिएंटेशन पैदा करती है। क्योंकि हमने, हमने देखा है कि जो बेसिक सा अंडरस्टैंडिंग ये है कि जिस ओर, जिस ओर नेगेटिव चार्ज होती है, जिस ओर क्या होती है, नेगेटिव चार्ज होती है, उस ओर इलेक्ट्रॉनिक वेक्टर होता है। हम लोग इस, इस वेक्टर के थ्रू ये जान जाते हैं कि इधर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है। तो इस तरह से यहाँ पे मॉलिक्यूल घूमता है तो ये, ये जो चार्ज है, ये जो चार्ज है वो वेरिएट करना चालू करती है। आपको ये समझना है कि ये मॉलिक्यूल में ये चार्ज सेपरेशन चेंज होती है, और जब चार्ज सेपरेशन होती है तो ठीक क्या होता है, ये मॉलिक्यूल घूमता है तो इसमें एक तरह से क्या हो जाती है, इलेक्ट्रिक फ्रीक्वेंसी जनरेट हो जाती है। क्या जनरेट हो जाती है? इलेक्ट्रिक फ्रीक्वेंसी जनरेट हो जाती है। और यही इलेक्ट्रिक फ्रीक्वेंसी क्या करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, जो कि क्या है आपका माइक्रोवेव है, जो कि क्या है, माइक्रोवेव है, जो कि माइक्रोवेव है, इसके इलेक्ट्रिक फील्ड से, इसके, इसके किससे फील्ड से, इलेक्ट्रिक फील्ड से क्या करती है, रेजोनेंस करती है। जैसे ही रेजोनेंस करती है तो यहाँ पर मॉलिक्यूल क्या करता है, स्पेक्ट्रा देना चालू करता है, डिस्प्ले में स्पेक्ट्रा देना चालू करता है, जो इस तरीके से आती है, उसको मैं बाद में बताऊंगा। इस तरीके से स्पेक्ट्रा आती है, अलग-अलग एनर्जी लेवल जनरेट होती है, जिससे हम ये जान जाते हैं कि ये मॉलिक्यूल ये फलाना है। मान लो कोई अननोन कंपाउंड हो, अननोन गैसियस मॉलिक्यूल हो, तो हम इसको स्टडी कर सकते हैं। अब ये देखते हैं कि ये तो हम लोग जान गए कि इलेक्ट्रिक फील्ड का होना जरूरी है। इलेक्ट्रिक फील्ड तभी जनरेट होगा जब उसमें डाइपोल होगा। तो ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें डाइपोल हो, नहीं होगा, तो यहाँ पे डाइपोल नहीं होगा तो ये, ये चार्ज सेपरेशन नहीं आएगा, और चार्ज सेपरेशन नहीं आएगा तो होगा क्या, चार्ज सेपरेशन नहीं आएगा तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक फील्ड चेंज जनरेट नहीं होगा। जब इलेक्ट्रॉनिक फील्ड ही जनरेट नहीं होगा तो ऑफकोर्स वो रेजोनेंस ही नहीं कर पाएगा, और जब रेजोनेंस ही नहीं कर पाएगा तो आपको पता है वो, वो स्पेक्ट्रा नहीं देगी। तो आपको कभी पूछा जा सकता है कि कौन सा मॉलिक्यूल आपका रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा और कौन सा मॉलिक्यूल स्पेक्ट्रा नहीं देगा। तो यहां पे याद रखना कि अ, मतलब dipole molecule only, only, only दो, only dipole containing molecule, dipole containing molecule, containing molecule, molecule give, give rotational spectra. ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, रोटेशनल स्पेक्ट्रा। ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें क्या हो, dipole moment हो, परमानेंट dipole moment हो, वही क्या देगा, रोटेशनल स्पेक्ट्रा। जैसे आपका HCl, ये आपका रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा। जैसे HBr, ये भी रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा। जैसे आपका CO, ये भी रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा क्योंकि इसमें डाइपोल है। H2O, ये भी रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा। आपका जैसे CH3Cl, ये भी रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा। और यहां पे यदि बात करें CO2, ये जो CO2 है ना, यहां पे ये क्या करता है, इस तरीके से सेम पोलैरिटी नजर आता है इसमें, ये, ये इक्वल होती है इस तरीके से डाइपोल, तो यहाँ पे परमानेंट डाइपोल जनरेट नहीं हो पाता, तो ये मॉलिक्यूल आपका रोटेशनल स्पेक्ट्रा नहीं देता है। इसके अलावा हम बात करें, इसके अलावा हम बात करें जैसे N2, ये भी नहीं देगा, H2 भी मॉलिक्यूल रोटेशनल स्पेक्ट्रा नहीं देगा। और आप बता सकते हैं, और आप बता सकते हैं जैसे आपके पास है O2, ये भी रोटेशनल स्पेक्ट्रा नहीं देगा, F2 जो है नहीं देगा, नहीं देगा, नहीं देगा, ठीक है। इसके अलावा और छोटे-छोटे मॉलिक्यूल है जिससे आप लोग चर्चा कर सकते हो, जैसे आपके पास H C double bond O है, तो ये भी आपको रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा। तो ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें डाइपोल जनरेट होती है वो मॉलिक्यूल जो है आपको रोटेशनल स्पेक्ट्रा देती है। तो आपको ये समझ में आया होगा कि आपको यदि कोई क्वेश्चन पूछा जाए which molecule gives rotational spectra, विच मॉलिक्यूल गिव्स, कौन सा मॉलिक्यूल रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा, तो आप बता सकते हो कि जिस मॉलिक्यूल में डाइपोल होगा वही मॉलिक्यूल आपका रोटेशनल स्पेक्ट्रा देगा। तो इस वाले वीडियो में हमने ये देखा कि किसके कारण मॉलिक्यूल रोटेशनल स्पेक्ट्रा देता है और कौन-कौन से मॉलिक्यूल है जो रोटेशनल स्पेक्ट्रा दे सकता है और कौन सा रीजन है जो रोटेशनल स्पेक्ट्रा देने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो होप मेरे को समझ, आ, उम्मीद करता हूं कि ये आपका जो इतना समय आपने दिया है इस वीडियो के माध्यम से आपको रोटेशनल स्पेक्ट्रा समझ आया होगा। धन्यवाद। इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास और इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.